बॉलीवुड के सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म डंकी को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। इस फिल्म में अब सतीश शाह और बोमन ईरानी की एंट्री हुई है। बॉलीवुड के सुपरस्टार शाहरुख खान इन दिनों अपनी फिल्मों को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। शाहरुख खान साल 2023 में डंकी, जवान और pathan के साथ धमाल मचाने वाले हैं। शाहरुख खान की फिल्मों के लेकर बीच बीच में कई अपडेट्स सामने आते रहते हैं। अभी हाल ही में शाहरुख खान की फिल्म जवान के ओटीटी और सैटेलाइट राइट्स को लेकर खबरें सामने आई थीं। इसके बाद अब शाहरुख खान की फिल्म डंकी को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसे जानने के बाद फैंस काफ़ी खुश हो सकते हैं। बताया जा रहा है कि इस फिल्म में शाहरुख खान के साथ कुछ पुराने स्टार्स भी अहम रोल में नजर आ सकते हैं। डंकी में इन स्टार्स की हुई एंट्री। शाहरुख खान इन दिनों अपनी फिल्म डंकी को लेकर एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। शाहरुख खान की इस फिल्म में कुछ नए स्टार्स की एंट्री हुई है। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक शाहरुख खान की फिल्म डंकी में सतीश शाह और बोमन ईरानी भी अहम रोल में नजर आने वाले हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक बोमन ईरानी फिल्म डंकी में टीचर की भूमिका निभाते दिखाई देंगे, तो वहीं सतीश शाह एक लॉयर का रोल निभाते हुए नजर आएंगे। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये दोनों स्टार्स बहुत लंबे समय के बाद शाहरुख खान के साथ किसी फिल्म में नजर आने वाले हैं। ये दोनों शाहरुख खान के साथ मैं हूं ना में साथ नजर आए थे। इस खबर के सामने आने के बाद फैंस काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। इन तीनों के एक साथ देखने के लिए फैंस ने काफ़ी लंबा इंतजार किया है। आपको बता दें कि शाहरुख खान ये फिल्म साल 2023 में रिलीज होने वाली है। बॉलीवुड, हॉलीवुड, साउथ, भोजपुरी और टीवी जगत की ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना ना भूल।